StudyIQ के auditorial कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवानी। इस कार्यक्रम में UPSC और राज्य सिविल सेवा परीक्षा के मेंस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए टॉपिक को कवर किया गया है। कार्यक्रम में आज का टॉपिक है ब्रिक्स शिखर सम्मेलन। ये टॉपिक सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड से जुड़ा हुआ है। हम उम्मीद करते हैं ये टॉपिक आपके मेंस एग्जाम के लिए बेहद कारगर साबित होगा। तो आइए अब कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का कद लगातार बढ़ता जा रहा है। न केवल दुनिया के ताकतवर देश आज भारत की ओर देख रहे हैं, बल्कि गरीब और विकासशील देशों को भी भारत से बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं। ऐसे में 22 से 24 अगस्त के बीच साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में आयोजित किया गया पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन आने वाले समय में न केवल भारत बल्कि दुनिया के देशों के लिए भी बेहद अहम होने वाला है। वैसे तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हर साल आयोजित होता है, लेकिन इस बार भारत और चीन संबंधों से लेकर ब्रिक्स के विस्तार के मद्देनजर आने वाले वक्त में ये बेहद अहम रोल प्ले करने वाला है। दरअसल गलवान घाटी में भीषण झड़प के बाद से ही भारत चीन के संबंध लगातार खराब चल रहे हैं। बहरहाल जब तक सीमावर्ती इलाकों में शांति नहीं होगी तब तक चीन के साथ भारत के संबंध सामान्य नहीं हो सकते और ब्रिक्स जैसे मंचों का मकसद यही है कि आपसी टकराव और तनाव के मुद्दों को मिल बैठकर निपटाया जाए। आपको बता दें कि इस तरह के अंतर्राष्ट्रीय मंच और समूह द्विपक्षीय और बहुपक्षीय आधार पर देशों के बीच मनमुटाव को खत्म कर एक दूसरे के साथ सहयोग की भावना को बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा साउथ अफ्रीका, ब्राजील और रूस जैसे मित्र देशों के साथ भारत के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सहयोग को बढ़ावा देने का रास्ता भी तैयार कर सकता है। लेकिन सवाल उठता है कि ब्रिक्स भारत के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? शिखर सम्मेलन के दौरान कौन-कौन से महत्वपूर्ण मुद्दों को उठाया गया? प्रधानमंत्री मोदी की जोहान्सबर्ग में मौजूद कुछ नेताओं के साथ द्विपक्षीय बैठकों का परिणाम क्या रहा, वगैरह वगैरह। बहुत सारे सवाल आपके जहन में उठ रहे होंगे। तो चलिए आज के इस auditorial में इन्हीं सब सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करते हैं। हम बात करेंगे कि आखिर ब्रिक्स है क्या और ये फिलहाल कितना महत्वपूर्ण है। पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में कौन-कौन से मुद्दों को उठाया गया, साथ ही एक नजर शिखर सम्मेलन के परिणामों पर भी डालेंगे और आखिर में टॉपिक से संबंधित मुख्य परीक्षा का एक सवाल भी डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं आखिर ब्रिक्स है क्या। ब्रिक्स दुनिया की पांच उभरती अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है और इसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफ्रीका शामिल हैं। बहरहाल ये दुनिया के पांच सबसे बड़े विकासशील देशों को एक साथ लाता है। आपको बता दें कि ब्रिक्स वैश्विक आबादी का लगभग इकतालीस फीसदी, ग्लोबल जीडीपी का चौबीस फीसदी और ग्लोबल ट्रेड का लगभग सोलह फीसदी प्रतिनिधित्व करता है। यह न तो कोई अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन है न ही ये किसी संधि के तहत स्थापित हुआ है, बल्कि इसे पांच देशों का एकीकृत प्लेटफॉर्म कहा जा सकता है। वैसे तो इसका पहला शिखर सम्मेलन साल 2009 में रूस के येकातेरिनबर्ग में आयोजित किया गया था, जिसमें वैश्विक वित्तीय व्यवस्था में सुधार जैसे मुद्दों पर चर्चा हुई थी। गौरतलब है कि उस वक्त इसे ब्रिक के रूप में जाना जाता था, लेकिन इसका जिक्र पहली बार 2001 में गोल्डमैन सैशे के एक अर्थशास्त्री जिम ओ'नील के द्वारा किया गया था। इन्होंने ब्राजील, रूस, भारत और चीन की अर्थव्यवस्थाओं के लिए विकास की संभावनाओं पर एक रिपोर्ट रिलीज की थी और इसी रिपोर्ट में पहली बार ब्रिक का विचार प्रस्तुत किया गया था। लिहाजा ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिम ओ'नील को ब्रिक्स का जन्मदाता माना जा सकता है। और फिर साल 2006 में इन चार देशों ने संयुक्त राष्ट्र महासभा की सामान्य बहस के अंत में विदेश मंत्रियों की वार्षिक बैठकों के साथ एक नियमित अनौपचारिक बातचीत की शुरुआत की और ये बातचीत इतनी सफल हुई थी कि इसे एक वार्षिक शिखर सम्मेलन के रूप में देश के प्रमुखों के स्तर पर आयोजित करने का निर्णय लिया गया और इस तरह पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था साल 2009 में। आपको बता दें कि अभी तक इसमें साउथ अफ्रीका शामिल नहीं हुआ था, तो साल 2010 में साउथ अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया और साउथ अफ्रीका के शामिल होने के बाद इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। बहरहाल साल 2011 में साउथ अफ्रीका ने पहली बार चीन के सान्या में तीसरे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया। आपको बता दें कि ब्रिक्स का हर एक अक्षर एक देश को रिप्रेजेंट करता है और इसी क्रम में हर साल एक अलग देश इसकी मेजबानी करता है। उदाहरण के तौर पर इस साल साउथ अफ्रीका ब्रिक्स की मेजबानी कर रहा है, पिछले साल चीन ने इसकी मेजबानी की थी और अगले साल ब्राजील इसकी मेजबानी करेगा। इस तरह से ये क्रम चलता रहता है। आपको बता दें कि इस साल ब्रिक्स का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में आयोजित किया गया। इस समिट में देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के अलावा चीन और ब्राजील के राष्ट्रपति भी भाग लेने के लिए पहुंचे थे, जबकि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने व्यक्तिगत तौर पर भाग लेने की बजाय वर्चुअली इस समिट में हिस्सा लिया था। दरअसल ये समिट इसलिए भी अहम थी क्योंकि साल 2019 के बाद पहली बार ब्रिक्स देशों के लीडर एक मंच पर दिखाई दिए। कोरोना पैंडेमिक और उसके बाद वैश्विक लॉकडाउन के बाद व्यक्तिगत रूप से आयोजित होने वाला ये पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन था। दरअसल 2019 के बाद से ही BRICS Summit वर्चुअली आयोजित की जा रही थी। इस बार ब्रिक्स नेताओं के अलावा साउथ अफ्रीका ने अफ्रीकी संघ के सभी 55 सदस्यों और एशिया, साउथ अमेरिका और छोटे द्वीपीय देशों के लगभग 20 अन्य नेताओं को आमंत्रित किया, जो समिट में ग्लोबल साउथ का प्रतिनिधित्व करेंगे। अब अगर बात करें कि इस साल 15वें BRICS Summit में कौन-कौन से मुद्दों को उठाया गया था, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि फिलहाल ब्रिक्स की इंपॉर्टेंस इतनी बढ़ गई है कि दुनिया के लगभग 40 देश ब्रिक्स का सदस्य बनना चाहते हैं। फिलहाल अल्जीरिया, अर्जेंटीना, बहरीन, मिस्र, इंडोनेशिया, ईरान, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, Afghanistan, Bangladesh, Belarus, Kazakhstan, Mexico, Nicaragua, Nigeria, Pakistan, Senegal, Sudan, Syria, Thailand, Tunisia, Turkey, Uruguay, Venezuela और जिम्बाब्वे ने इसकी सदस्यता के लिए अपनी रुचि दिखाई है। BRICS Summit इस बार राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक समन्वय के क्षेत्रों पर केंद्रित था, जबकि इस बार की थीम थी BRICS in Africa, partnership for mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism. और वहीं समिट का उद्देश्य व्यापार के अवसर, आर्थिक आपूर्ति और सहयोग के क्षेत्रों की पहचान करने के अलावा वैश्विक संस्थानों में सुधार और शांति प्रक्रियाओं में महिलाओं की सार्थक भागीदारी को मजबूत करना शामिल है। चलिए अब बात करते हैं इस समिट के दौरान कौन-कौन से मुद्दे उठाए गए और भारत का क्या रुख रहा। सबसे पहले साउथ अफ्रीका में ब्रिक्स बिजनेस फोरम में बोलते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने भारत द्वारा किए गए आर्थिक और तकनीकी सुधारों का जिक्र किया और कहा कि भारत आने वाले सालों में दुनिया के विकास इंजन के रूप में उभरेगा। भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित राष्ट्र बनाने का संकल्प भी दोहराया। आपको बता दें कि भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर है। साथ ही प्रधानमंत्री ने ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में यूपीआई के वैश्विक विस्तार की भी वकालत की। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज एक क्लिक में भारत के लाखों लोगों को प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण का फायदा मिलता है। इससे सेवा वितरण में पारदर्शिता बढ़ी है, साथ ही भ्रष्टाचार और बिचौलियों में भी कमी आई है। इसके अलावा फिलहाल दुनिया के सभी देशों में भारत सबसे ज्यादा डिजिटल लेन देन वाला देश है। यूपीआई से यूएई, सिंगापुर और फ्रांस जैसे देश जुड़ रहे हैं और ब्रिक्स देशों के साथ भी इस पर काम करने की काफी संभावनाएं हैं। इस तरह प्रधानमंत्री मोदी ने यूपीआई के विस्तार की संभावनाओं की ओर ब्रिक्स का ध्यान आकर्षित किया है। साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा ने ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की शुरुआत करते हुए कहा कि संरक्षणवाद और डब्ल्यूटीओ नियमों के उल्लंघन ने वैश्विक आर्थिक वृद्धि और विकास को कमजोर किया है। वहीं ब्राजील के राष्ट्रपति ने अर्जेंटीना को ब्रिक्स समूह में शामिल करने की सिफारिश की, क्योंकि ब्राजील का पड़ोसी देश फिलहाल विदेशी भंडार की कमी से जूझ रहा है। बहरहाल समिट के दौरान सभी देश ब्रिक्स के विस्तार को लेकर सहमत थे। यहां तक कि भारत भी ब्रिक्स के विस्तार को लेकर काफी उत्सुक था और फाइनली समिट के दौरान छह नए सदस्य Argentina, Ethiopia, Iran, Saudi Arab, मिस्र और संयुक्त अरब अमीरात को ब्रिक्स के पूर्ण सदस्य बनाने पर सहमति जता दी गई है। और अब ये सभी देश 1 जनवरी 2024 से ब्रिक्स के सदस्य बन जाएंगे। गौरतलब है कि ब्रिक्स का विस्तार ऐतिहासिक है और ये ब्रिक्स सहयोग के लिए एक नई शुरुआती बिंदु भी है। लिहाजा ये सहयोग तंत्र में नई ताकत लाएगा और विश्व शांति और विकास के लिए ताकत को और मजबूत करेगा। लिहाजा ब्रिक्स के सभी देशों ने इसके विस्तार का स्वागत किया है। पीएम मोदी और साउथ अफ्रीकी राष्ट्रपति की मुलाकात के दौरान भारत और साउथ अफ्रीका संबंधों को और भी गहरा बनाने के मकसद से कई मुद्दों पर चर्चा हुई। उदाहरण के तौर पर दोनों नेताओं की चर्चा में व्यापार, डिफेंस और निवेश संबंध प्रमुखता से शामिल रहे। साथ ही दोनों देश ग्लोबल साउथ की आवाज को मजबूत करने के लिए भी मिलकर काम करने के लिए सहमत हुए। आपको बता दें कि ग्लोबल साउथ को आमतौर पर ब्राजील, भारत, इंडोनेशिया, चीन, नाइजीरिया और मैक्सिको के रूप में देखा जाता है, जो भूमि क्षेत्र और जनसंख्या के मामले में सबसे बड़े दक्षिणी देश हैं। इसके अलावा सभी देशों का फोकस इस बात पर भी रहा कि अमेरिकी डॉलर पर निर्भरता कम करने के लिए व्यापार और वित्तीय लेन देन में स्थानीय मुद्राओं के इस्तेमाल को ज्यादा से ज्यादा कैसे तवज्जो दी जाए। ब्राजील के राष्ट्रपति लूला डा सिल्वा ने व्यापार और निवेश लेन देन के लिए एक कॉमन करेंसी पर जोर दिया। आपको बता दें कि ब्राजील के राष्ट्रपति इससे पहले भी एक भाषण के दौरान ब्रिक्स के लिए यूरो जैसी एक कॉमन करेंसी का समर्थन कर चुके हैं। दरअसल समिट के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने अफ्रीकी संघ के लिए जी ट्वेंटी की स्थायी सदस्यता का भी प्रस्ताव रखा है और उन्होंने ब्रिक्स के सभी सदस्यों से गुजारिश भी की है कि वो इस प्रस्ताव का समर्थन करें। आपको बता दें कि ब्रिक्स के पांचों सदस्य जी ट्वेंटी के स्थायी सदस्य भी हैं और इस बार भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। बहरहाल इस दिशा में ठोस कदम जरूर उठाए जा सकते हैं। एक महत्वपूर्ण एग्रीमेंट न्यू डेवलपमेंट बैंक और ट्रांस कैलेडॉन टनल अथॉरिटी के बीच हुआ है। दरअसल इन दोनों ने लेसोथो हाईलैंड वाटर प्रोजेक्ट के दूसरे चरण के कार्यान्वयन के लिए एक ऋण समझौता किया है, जिसके अंतर्गत एनडीबी साउथ अफ्रीका की संप्रभु गारंटी के तहत टीसीटीए को 3.2 बिलियन साउथ अफ्रीकी रैंड का ऋण प्रदान करेगा। आपको बता दें कि परियोजना को एनडीबी, अफ्रीकी विकास बैंक और अन्य फाइनेंसर्स के द्वारा सह वित्त पोषित किया जाएगा। इसके अलावा चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ मुलाकात के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत चीन सीमा पर पश्चिमी क्षेत्र में अनसुलझे मुद्दों पर चिंता जताई। प्रधानमंत्री के मुताबिक भारत चीन संबंधों को सामान्य बनाने के लिए सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति बनाए रखना और एलएसी का सम्मान करना बेहद जरूरी है। इस संबंध में दोनों नेताओं ने सहमति जताई है और अपने संबंधित अधिकारियों को जल्द से जल्द प्रयास तेज करने के निर्देश देने के लिए भी तैयार हुए हैं, जिससे कि सीमा पर तनाव को कम किया जा सकता है। चलिए अब बात करते हैं कि आखिर ब्रिक्स भारत के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है। सबसे पहली बात, फिलहाल भू राजनीति एक कठिन और नया मोड़ ले रही है और भारत कहीं न कहीं खुद को इन सब के बीच में पाता है। बहरहाल भारत के लिए तटस्थ रुख अपनाना और यूएसए के रणनीतिक हितों और रूस चीन समीकरण को संतुलित करने के मकसद के बीच का रास्ता निकालना बेहद मुश्किल हो रहा है। लिहाजा इन सबके मद्देनजर ब्रिक्स मंच भारत के लिए रूस चीन धुरी को संतुलित करने का एक सुनहरा मौका प्रदान करता है। आपको बता दें कि वित्तीय स्थिरता फिलहाल पूरी दुनिया के लिए एक बड़ा संकट बना हुआ है।
अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के संतुलन के लिए ब्रिक्स देशों के बीच वित्तीय और मौद्रिक प्रणाली में सुधार लाना इसका एक सामान्य मकसद है। इसलिए ब्रिक्स के सदस्य देश वित्तीय स्थिरता को बनाए रखने के लिए जी ट्वेंटी में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि ब्रिक्स के सभी सदस्य देश जी ट्वेंटी के भी सदस्य हैं। और अगर ऐसा होता है तो भारत ने जो फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का लक्ष्य रखा है, उसे प्राप्त करने में बहुत आसानी होगी और ब्रिक्स के साझा उद्देश्य इसमें अहम भूमिका निभा सकते हैं। इसके अलावा ये भी सच है कि पूरी दुनिया आतंकवाद के वैश्विक मुद्दे को कभी भी नजरअंदाज नहीं करती और न ही उसने कभी ऐसा किया है। ऐसे में ब्रिक्स भारत को आतंकवाद के खिलाफ सही कदम उठाने के लिए एक मजबूत मंच प्रदान करता है। लिहाजा भारत ने आतंकवाद की वैश्विक समस्या के खिलाफ कड़ा रुख अपनाने और समस्या के विशेष पहलुओं पर फोकस करते हुए समूह के भीतर बहुत ही मजबूत तरीके से अपना पक्ष रखा भी है। इसके अलावा ये भी सच है कि पश्चिमी देश डब्ल्यूटीओ से लेकर जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों पर काफी चुनौतियों का सामना भी कर रहे हैं। वहीं विकासशील देश इनकी नीतियों की वजह से काफी परेशानी झेल रहे हैं। ऐसे में ब्रिक्स विकासशील देशों या फिर वैश्विक दक्षिण की आवाज बनकर उभरा है और विकासशील देशों के अधिकारों की रक्षा में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। लिहाजा भारत के लिए खुद को साबित करने का ये एक अच्छा मौका है। साथ ही भारत विकासशील देशों के लीडर के तौर पर भी अपनी भूमिका निर्धारित कर सकता है। दरअसल भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह की सदस्यता के लिए सक्रिय रूप से प्रयास कर रहा है, लेकिन चीन इसमें एक प्रमुख बाधा के रूप में सामने आ रहा है। बहरहाल ब्रिक्स चीन के साथ सक्रिय रूप से जुड़ने और आपसी विवादों को मिल बैठकर सुलझाने का अवसर प्रदान करता है। इसके अलावा दूसरे भागीदार देशों का समर्थन जुटाने में भी ब्रिक्स भारत की बहुत मदद कर सकता है। आपको बता दें कि सीमा पर भारत और चीन के बीच पिछले कई सालों से तनाव की स्थिति बनी हुई है, तो ऐसी परिस्थितियों से निपटने में ब्रिक्स एक अहम रोल प्ले कर सकता है। इस तरह भारत को ब्रिक्स जैसे समूहों का अपने और विकासशील देशों के हितों के लिए भरसक इस्तेमाल करना चाहिए और वैसे भी फिलहाल वैश्विक चुनौतियों से निपटने के लिए ये जरूरी भी हो गया है। चलिए अब टॉपिक से संबंधित मुख्य परीक्षा का एक सवाल नोट कर लेते हैं। क्या ब्रिक्स वास्तव में विकासशील देशों की आवाज बन सकता है? आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। उम्मीद है कि आज का ये टॉपिक आपकी परीक्षाओं के लिहाज से बेहद कारगर साबित होगा।